रूस यूक्रेन के बीच जंग अब पहुंच चुकी है यूक्रेन के डोनबास इलाके में, जहां ब्रिटेन और अमेरिका यूक्रेन को इस नई रूसी कार्रवाई से निपटने के लिए हथियार देने की बात कर रहे हैं। वहीं मारियोपोल में रूस के हथियार डालने के अल्टीमेटम को यूक्रेनी सैनिकों ने अनसुना कर दिया है। इन तमाम पहलुओं की चर्चा आज कवर स्टोरी में। रूस ने मारियोपोल में यूक्रेन के सैनिकों को सरेंडर की जो डेडलाइन दी थी वो खत्म हो चुकी है। राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की ने कहा है कि मारियोपोल में हालात काफी ज्यादा गंभीर हैं। यूक्रेन की कोशिश है कि यहां से आज ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर के जरिए 6000 लोगों को निकाला जा सके। मारियोपोल के मेयर का कहना है कि अभी भी 1 लाख नागरिक वहां पर फंसे हुए हैं। रूसी सेना का दावा है कि लगभग पूरा मारियोपोल उनके नियंत्रण में है। वहीं डिप्टी मेयर सर्गेई ऑरलोव का कहना है कि मारियोपोल के एक चौथाई हिस्से पर अब भी यूक्रेनी सेना का नियंत्रण है। एक मरीन कमांडर ने बुधवार को तड़के एक वीडियो जारी करके कहा कि उनके सैनिकों के पास अब शायद चंद घंटे ही बचे हैं। बीबीसी और दूसरे मीडिया संस्थानों को भेजे वीडियो संदेश में मेजर वोलिना ने कहा कि उनके सैनिक सरेंडर नहीं करेंगे। साथ ही उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय मदद की भी गुहार लगाई।
Ми звертаємось до світових лідерів допомогти нам
हम दुनिया भर के नेताओं से अपील करते हैं कि हमारी मदद करें। हम चाहते हैं कि हमारे सैनिकों, 500 से ज्यादा घायल लड़ाकों और सैकड़ों आम लोगों को निकालकर किसी दूसरे देश में पहुंचाया जाए। हम आपसे अपील करते हैं कि हमें किसी दूसरे देश में सुरक्षित पहुंचाया जाए।
та сотні цивільних осіб, серед яких є жінки та діти.
यूक्रेन के डोनबास इलाके में रूस हमले कर रहा है और इससे निपटने के लिए ब्रितानी पीएम बोरिस जॉनसन ने कहा है कि वो यूक्रेन को और हथियार भेज रहे हैं। पर रूस की ये नई सैन्य कार्रवाई बाकी इलाकों में उसके आक्रमण से कैसे अलग है, बता रहे हैं बीबीसी संवाददाता फ्रैंक गार्डनर।
रूस और यूक्रेन की जंग अब दो हिस्सों में बट गई है। बड़े सामरिक हिस्से की बात करें तो रूस यूक्रेन के कई शहरों में ताबड़तोड़ मिसाइलें दाग रहा है। पश्चिमी यूक्रेन में मौजूद लवीव पर भी, जो पोलैंड की सीमा के पास है, रूस स्टोरेज डिपो, ट्रेनिंग बेस और रेलवे नेटवर्क को निशाना बनाने की कोशिश कर रहा है। इस सब के पीछे मकसद है यूक्रेन को इतना नुकसान पहुंचाना कि वो जंग में ढीला पड़ जाए और जमीन पर ज्यादातर लड़ाई पूर्वी यूक्रेन के डॉनबास इलाके में हो रही है और यहीं पर मौजूद है यूक्रेन की ज्यादातर सेना। इसी इलाके में निर्णायक जंग लड़ी जाएगी और शायद ये बहुत लंबी चलने वाली है।
We've not moved into the face-to-face confrontation yet.
अभी आमने-सामने की लड़ाई नहीं हुई है। जब भी ऐसा होगा तो वो जंग काफी लंबी चलेगी, क्योंकि आपके पास एक काफी ट्रेंड यूक्रेनी सेना है जो कि बखूबी प्रशिक्षित है, जो कम जोशीली रूसी सेना से लड़ रही है।
If and when this happens, uh, this could go on for a very long time because you've got a very well-trained, very motivated Ukrainian army fighting a very badly trained, very unmotivated Russian army, but it does have the advantage of numbers.
पर रूसी सैनिकों की संख्या काफी ज्यादा है, तो ये लड़ाई कई महीनों तक चल सकती है या शायद कुछ सालों तक।
So this, this could go on for months. It could even drag on for years.
यूक्रेन की सेना को इससे फायदा भी है और नुकसान भी। नुकसान की बात करें तो रूसी सैनिकों की संख्या बहुत ज्यादा है, खास तौर पर रूसी तोपों की।
रूस तोपों का इस्तेमाल कर दुश्मन के ठिकाने को निशाना बनाता है, जिसके बाद टैंक और सैनिक आगे बढ़ते हैं। और ये हैं यूक्रेन के अनुभवी सैनिक, जिनके पास नेटो की दी हुई अत्याधुनिक मिसाइलें हैं, जिसने रूसी राष्ट्रपति पुतिन को काफी नाराज कर दिया है। और इन्हीं मिसाइलों और हथियारों की बदौलत यूक्रेन रूस के खिलाफ जंग लड़ने का दमखम बटोर रहा है। तबाही के बावजूद यूक्रेन के लोगों का आत्मविश्वास काफी हद तक बरकरार है। ऐसा शायद आंशिक रूप से उनके राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की की छवि की वजह से है, जो पूरे यूक्रेन का समर्थन जुटाने में कामयाब रहे हैं। पश्चिमी ताकतों को अब सबसे बड़ा डर ये सता रहा है कि अगर राष्ट्रपति पुतिन को वो नहीं मिला जो वो चाहते हैं, तो ये एक और खतरा पैदा कर देगा। सीआईए के मुताबिक ऐसे में हो सकता है कि पुतिन एक परमाणु हथियार, जो गोला या छोटी मिसाइल हो सकता है, उससे एक परमाणु धमाका करने का मन बना ले और गुस्से में परमाणु हथियार का ऐसा इस्तेमाल साल 1945 के बाद से पहली बार होगा।
और यूक्रेन में जारी जंग के बीच ऑनलाइन कई तरह की गलत जानकारियां भी फैलाई जा रही हैं। इनमें से कई मैसेज राजनीतिक कारणों से फैलाए जा रहे हैं, लेकिन एक समूह ऐसा भी है जो इस विवाद का फायदा उठाने की कोशिश कर रहा है। यूक्रेन के लिए दुनिया भर से आ रही संवेदनाओं से भरे पोस्ट का इस्तेमाल चैरिटी के नाम पर खुद के लिए पैसे बनाने के लिए किया जा रहा है। बीबीसी की global disinformation reporter Hannah Gilbert ने इंटरनेट पर डिजिटल पेपर ट्रेल को ट्रैक किया।
यूक्रेन में युद्ध की शुरुआत के बाद सरकार ने ट्विटर पर डोनेशन की अपील की। जंग का असर देश की आधारभूत संरचनाओं पर पड़ा है। जेलेंस्की ने क्रिप्टोकरेंसी को मान्यता देने के लिए एक कानून पर हस्ताक्षर किए। सिर्फ कुछ ही देशों में क्रिप्टोकरेंसी को मान्यता है। उनके मुताबिक अभी तक उन्हें 70 मिलियन डॉलर क्रिप्टोकरेंसी में मिल चुकी है और इससे कुछ और भी चीजें शुरू हो गई। अपराधी, स्कैमर हरकत में आ गए। इंटरनेट के हर कोने से पैसों के लिए झूठी अपील करने लगे।
कुछ लोग इससे पैसे बना रहे हैं। मुझे लगता था कि कुछ लोग झांसे में आ जाएंगे और लोग झांसे में आ रहे हैं।
एक्स एक साइबर सिक्योरिटी रिसर्चर हैं जो पता लगा रहे हैं कि इन स्कैम से कितने पैसे बनाए जा रहे हैं। क्रिप्टोकरेंसी के वॉलेट सभी लोगों के देखने के लिए इंटरनेट पर मौजूद है। आप बैलेंस और ट्रांजैक्शन के रिकॉर्ड देख सकते हैं।
इस वॉलेट में अभी कुल बैलेंस लगभग नब्बे हजार अमेरिकी डॉलर है।
ये वॉलेट एक फेक चैरिटी वेबसाइट से जुड़ी हुई है। हमने पाया कि पिछले स्कैम में भी इस पते का इस्तेमाल हुआ है। फलस्तीन, अफगानिस्तान और कोविड 19 के समय पैसे इकट्ठा करने के लिए। हमें ऐसे ईमेल भी मिले जिसमें लोग रेड क्रॉस और नोवा यूक्रेन जैसी असली चैरिटी की नकल कर रहे थे। नोवा यूक्रेन एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जिन्हें कैलिफोर्निया में रहने वाले यूक्रेन के लोग चलाते हैं।
Places that I know, I recognize,
ये सब देखना बहुत मुश्किल है, लेकिन ये मुझे यूक्रेन के लोगों की मदद के लिए प्रेरित भी करता है।
to see this, uh, but it Motivates me to do more.
ये उनमें से एक ईमेल है जिसकी मैं जांच कर रही हूँ। मुझे लगता है कि ये एक स्कैम है और इसका दावा है कि ये नोवा यूक्रेन से जुड़ा है, जो कि आप हैं।
It's not Nova.
ये नोवा यूक्रेन नहीं है।
और रजिस्टर्ड चैरिटी ऑफिस के मुताबिक ये कथित तौर पर यूक्रेन में है।
Ukraine.
Our offices are in Palo.
हमारा ऑफिस पेलो ऑल्टो में है।
इस स्कैम से 540 डॉलर बनाए गए हैं। ये फेक है। ये साबित करने के लिए कई सबूत हैं। फ्रॉम और रिप्लाई टू में अलग अलग ईमेल आईडीज हैं। संपर्क करने वाले बटन पर एक और फेक ईमेल आईडी है। आईपी एड्रेस वियतनाम का है। एक और ईमेल में दावा किया गया है कि ये यूक्रेन में एक डॉक्टर मैक्सिम अरुनोव का है।
मैं आपको ज़ारकीव के स्माइल चिल्ड्रन क्लिनिक की तरफ से लिख रहा हूँ, जो कि रूस के हमले में तबाह हो गया था।
मैंने इस डॉक्टर को खोजना चाहा। मैंने गूगल अर्थ पर इस क्लिनिक को ढूंढा और यूक्रेन में अपने साथियों से भी पूछा, लेकिन बच्चों के इस क्लिनिक का कोई सबूत नहीं मिला। रिवर्स इमेज सर्च करने पर एक फेसबुक प्रोफाइल मिला जो कि दूसरे डॉक्टर का था और वो भी मेक्सिको सिटी से।
इस व्यक्ति ने मेरी तस्वीर और पहचान का इस्तेमाल पैसे और बच्चों के अस्पताल के लिए डोनेशन मांगने के लिए किया। ये पूरी तरह गलत है।
कई लोग इस स्कैम में फंसे हैं, वैसे लोग जिन्हें सच्चाई नहीं पता थी और पैसे दे दिए। असली चैरिटीज को डर है कि लोग अपना भरोसा खो देंगे और यूक्रेन के लोगों को मदद की सख्त जरूरत है।